पर जो मिल रही है वो आपको बता दे यूक्रेन के कमांडर इंचीफ जनरल वालेरी जालुजनी ने वाशिंटन पोस्ट के इंटरव्यू में एक दावा कर दिया है और वो दावा ये है कि यूक्रेन जंग जीतने वाले हतियार नहीं दिये जा रहे हैं जनरल वालेरी ने अमेरिका पर निशानत साधते हुए ये भी कह दिया कि यूक्रेन को हर हफते एक लाख तोप के गोले चाहिए लेकिन मिल नहीं पा रहे हैं और जिसकी वज़से यूक्रेन के एक हजार सैनेक हर हफते मारे जा रहे हैं इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर रूस यूक्रेन जंग से जुड़ी हुई जो मिल रहे हैं वो हम आपको बता रहे हैं जनरल वालेरी जालुजनी का ये बहुत बड़ा दावा है वाशिंग्टन पोस्ट के इंटरव्यू में दावा किया है कि यूक्रेन जंग जीतने व आखर 16 महीने की भीशन जंग के बाद राश्रपती जेलंस की और यूक्रेनी सेना के कमांडर जनरल जालुजनी को ये क्यों कहना पड़ रहा है कि यूक्रेन अमेरिका की वज़े से हार रहा है क्या वाकई में अमेरिका यूक्रेन को जंग जीतने वाले हथियार नहीं दे र चार जून से अब तक ऐसी क्या वज़ा रही है कि यूक्रेनी सेना का रूस के खिलाफ काउंटर अटैक लगातार कमजोर पड़ता जा रहा है आखिर अमेरिका की टॉप जंगल मार्क मिले को ये क्यों कहना पड़ा कि यूक्रेन के काउंटर अटैक में सिर्फ खून ही खून है जहां यूक्रेनी सेना को भारी नुकसान हो रहा है अमेरिका का धोखा यूक्रेन की मौत का तमाशा 45 साल के जैलंस्की जिस वक्त यूक्रेन के जनरल और कमांडरों से युद्ध का अपडेट लेते हैं तो यूक्रेनी जनरल और कमांडर जैलंस्की के सामने एक ही रोना रोते हैं कि रूस को हराने और खदेडने के लिए जो हत्यार नैटो के 31 देशों ने मिल कर दिये हैं उन हत्यारों से योक्रेन जंग नहीं जीत सकता है हैरानी की बात तो ये है कि योक्रेन को 600 तरह के घातक हत्यार मिल चुके हैं जो लगभग 15 लाख करोड की कीमत के हैं लेकिन उसके बावजूद योक्रेनी सेना के 49 साल के कमांडर इनचीफ जनरल जालूजनी का साफ कहना है कि योक्रेन को अभी वो हत्यार नहीं मिले हैं जिसके दम पर रूस को हराया या खदेड़ा जा सकी है अमेरिका का धोखा योक्रेन की मौत का तमाचा योक्रेन सेना के कमांडर इनचीफ जनरल वालेरी जालूजनी ने अमेरिका की पोल खोल कर रखती है जालूजनी का दावा है कि जंग जीतने वाले सबसे खातक हतियार अब तक अमेरिका ने नहीं दिये हैं जालू जनी ने यहां तक दावा किया है कि अमेरिका के जनरलों ने वादा किया था कि वो हफ्ते के साथ दन 24 गंटे लगातार योकरेन की हर तरह से मदद करेंगे लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है जनरल जालू जनी के मताबिक हर हफ्ते एक लाग तोटके गोलों की जरूरत योकरेन की सेना को है लेकिन एक लाग गोले नहीं मिल रहे हैं जसकी वज़नी का यहां तक दावा है कि योकरेन को अभी तक अब 16 लड़ाकों विमानों के देने पर फाइनल फैसला नहीं लिया गया जिसकी वज़ा से काउंटर अटैक भूस के खिलाफ काफी धीमा चल रहा है जनरल वालेरी जालुजुनी का यहां तक दाबा है कि इसलिए योक्रेनी सेना को 500 मीटर यानि आधी किलोमीटर की दूरी पर हबजा खरने में काफी खून बहाना पड़ रहा है मस्त पार जандраль हून से लाप युक्री नашої розвідки ГУР, зовнішньої розвідки, розвідки прикордонників, доповідь керівника СБУ. Дуже уважно аналізуємо кожен факт і будь-які перспективи по всім напрямкам. Рішенням ставки головкому залужному та генералу Найво доручено посилити північний напрямок, щоб гарантувати спокій. शायद Second World War के बाद, ये ऐसा पहला युद्ध है, जहां एक देश यानी रूस 81 देशों से जंग कर रहा है. नैटो के 31 और 55 के 50 देश मिलकर इस स्वक्ति योक्रेन को अंधा धुन्द हथियार देने में जुटे हैं. हालात ये हो गए हैं कि इस स्वक्ति योक्रेन दुनिया का एकलोता ऐसा देश है, जो 600 तरह के हथियारों के साथ रूस के खिलाप जंग कर रहा है. यहां तक कि दुनिया की सबसे ज़्यादा एंटी टैंक मिसाइलें भी इस स्वक्ति योक्रेन की पास पहुँच चुकी है. लेकिन हैरानी की बात ये है कि जो योक्रेन दावा कर रहा है कि उसने रूस के 2,30,000 से ज्यादा सैनिकों को मार डाला है. वो योक्रेन पूर्वी और दक्षनी योक्रेन से अब तक रूस को नहीं ख़देड पाया है. योक्रेन का दावा है कि उसने रूस के लगभग 4,000 टैंक, 7,600 सी जादा बखतरबन, 3,800 सी जादा तो खाना और 318 लड़ा को दिमान को तबाह कर डाला है. इस बीच अमेरिका ने शारों ही शारों में योक्रेनी सेना पर सवाल खड़े कर दिये हैं. अमेरिका का साफ कहना है कि योक्रेन के काउंटर अटैक का कमजोर होना पूरी दुनिया को निराश कर रहा है. वहीं अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले ने योकरेन के काउंटर अटैक को लेकर क्या कहा, जरा ये भी जान लीजे अमेरिका के जनरल मार्क मिले योकरेनी सिरा को दी जाने वाले हथियारों पर निगरानी रख रहे हैं मार्क मिले ही उस अमेरिकी टीम का प्रमुक्ख हिस्सा है जो तैय करती है कि योक्रेन को कौन से और कितने हतियार देना चाहिए जनरल मार्क मिले ने साफ कहा है कि योक्रेन का काउंटर अटैक बेहद खूनी होने वाला है जो काफी वक्त तक चलेगा, मार्क मिले कहना चाह रहे हैं कि योक्रेन को अभी और ज्यादा खून बहाने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि पुतिन का रूस योक्रेन के पांच में हिस्से पर कबजा करना चाह रहा है। मस्त पड़ा जंडर, खून से लटपत योक्रेन कुछ डिफेंस एक्सपर्ट्स का यहां तक दाबा है कि योक्रेन जंग को तब तक नहीं रोकना चाहता है, जब तक योक्रेन को नैतों में शामिल नहीं कर लिया जाता है। अगर योक्रेन अभी रोस से शांती समझोता करता या फिर सरेंडर करता है, तो फिर नैतों के लिए ये बड़ा मुश्किल होगा कि हारे हुए, पिटे हुए और हाफते हुए योक्रेन को नैतों का मेंबर बनाया जाए। यही वज़ा है कि युद्ध बेहत लंबा चलेगा। का में आए लुद्ध जाए। यज़ा है। युद्ध चौन का में अच्पर्ण होगा हैं युक्राइब युक्राइब डिवादान वन एक स क्योट नाए इट्पान देफेंस एक्सपर्ट्स के मुताबिक रूसी सेना पर योक्रेन का काउंटर अटेक उसके लिए स्यूसाइड मिशन साबित होगा क्योंकि पुतिन के रूस ने पिछले पांच महीनों में जबरदस्त तयारी कर ली है इस वक्त हर महीने रूस लंबी दूरी की सत्तर से ज़ादा हाइपरसोनिक मेसाइलें बना रहा है जबकि रूस के पास रिजर्ब में 7000 टैंक मौझूद है जो योक्रेन को पूरी तरक को च केना पर काउंटर अटैक नहीं किया तो रूस कुछ हफ्तों में ही राजधानी की उपर भी कपज़ा कर लेगा जैलन्सकी का यही डर और खौफ योक्रेन के काउंटर अटैक की पोल खोल रहा है अमेरिका का धोखा योक्रेन की मौत का तमाशा यही रहा है आप इसी से अंदासा लगा सकते हैं कि अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटन, जर्मनी जैसे 31 नेटो देशों से ट्रेनिंग लेकर आए जो योक्रेनी सेनिक इस वक्त रूस के खिलाफ काउंटर अटैक कर रहे हैं वो बेहग धीमी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं ताकि कम से कम योक्रेनी सेनिक मारे जाए योक्रेन की सेना अभी तक रूस की फर्स डेफेंस लाइन को भी नहीं छूपाई है जबकि जैलैंस्की अभी भी दावा कर रहे हैं कि योक्रेन का काउंटर अटैक रूस पर भारी पड़ रहा है Сьогодні фронт, Донеччина, Запоріжжя, наші воїни, наші передові позиції, напрямки активних дій на фронті. Сьогодні по всіх напрямках у наших воїнях було просування вперед, і це щасливий день. Я б обожав, що це більше таких днів. Путин अपने जनरलों के साथ पूरा हिसाब लगा चुके हैं, कि योकरेन को कब तक युद्ध में खींचना है. क्योंकि रूस को अच्छी तरह से असास हो चुका है, कि अगर इस वक्त जंग रोकी, तो योकरेन को जिन्दा होने का मौका मिल जाएगा. और नैटो भी रूस के खिलाफ और ज्यादा बेहतर तैयारी में जोड़ जाएगा. इसलिए पुतिन ताबर तोड हमले पूर्वी योकरेन पर कर रहे हैं. अगर चार जून से हिसाब लगाएं, जिस दिन से योकरेन ने रूस के खिलाफ काउंटर अटैक शुरू किया था, तो अब तक योकरेन के 10 से 12 अजार सैनिक मारे जा चुके हैं. आओंग। झार, भुतिना ए कर बास के लाहर शुके हैं. जैलन्स की भले ही पूर्वी योक्रेन में अपनी जीत के दावे करें लेकिन बखमोड, क्राइनिया, डॉनबास, डॉनस, खेरसोन, खारकियो, मिकोलाइब, जापुराजिया और लोहांस कोबलास्ती ये वो इलाके हैं जहां योक्रेन रूस के खिलाब सबसे जादा हमले कर रहा है लेकिन दिक्कत ये है कि योक्रेनी सेना अभी तक रूस की फॉस्स डिफेंस लाइन को टच तक नहीं कर पाई है इसलिए अब कहा जाने लगा है कि चार हफते से जल रहा योक्रेन का काउंटर अटैक फेल हो चुका है यथर जिस तरह से योक्रेन के जनरल जालुजनी अमेरिका के पोल खोल रहे हैं उससे साब पता चलता है कि योक्रेन अब हार की कगार पर पहुँच चुका है